नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Knowledge Buzzz और आज के वीडियो में हम रिव्यू करेंगे BPSC मुख्य परीक्षा 2022 बिहार लोक सेवा आयोग के सामान्य अध्ययन जनरल स्टडी पेपर वन और पेपर टू के मेंस के लिए ये बहुत ही ज़्यादा उपयोगी बुक है दोस्तों। इसमें प्रीवियस ईयर पेपर आपको देखने को मिलेगा उन्नीस सौ तिरानवे से लेकर 2021 तक के, मतलब BPSC के अभी तक के लेटेस्ट क्वेश्चन आपको इसमें देखने को मिलेगा। अब देखिए, मेंस का बुक आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, मेरे हिसाब से आपको लेना चाहिए, क्योंकि देखिए जो क्वेश्चन होते हैं वो सभी जीके जीएस के होते हैं और यहाँ से क्या होगा कि आपको एक तो राइटर मतलब सब्जेक्टिव नॉलेज काफ़ी अच्छा होगा, कॉन्सेप्ट अच्छा होगा और लिखने का तरीका आपको पता चलेगा कि पेपर को कैसे लिखना चाहिए, राइटिंग स्किल आप अपना अच्छा कर सकते हैं। अगर आप पेपर को लिख सकते हैं, सब्जेक्टिव नॉलेज आपके पास है, तो जो फैक्ट होता है वो अपने आप क्लियर हो जाएगा, क्योंकि इस बुक में काफ़ी अच्छे तरीके से आपको बताया गया है कि आपका राइटिंग स्किल में आपको क्या-क्या इम्प्रूव करना चाहिए, ठीक है। हर एक चीज़ पे इस बुक में ध्यान दिया गया है। और KBC Nano का जो राइटिंग पेपर लिखने का जो तरीका है वो काफ़ी ज़्यादा यूनिक है और अच्छा तरीका है, ठीक है। उसको चाहे तो आप अप्लाई कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा आपको फ़ायदा होगा। सबसे पहले दोस्तों अगर इस बुक के प्राइस के बारे में बात करें तो एमआरपी आप देख सकते हैं तीन सौ अस्सी रुपये है, जिसपे 25 से 30% का डिस्काउंट मिल सकता है ऑनलाइन ऑफलाइन, ठीक है। इस बुक का हालांकि दोस्तों मैंने लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से आप परचेज कर सकते हैं। इस बुक में नंबर ऑफ पेजेज आप देखेंगे तो चार सौ छिहत्तर पेज आपको दिखेंगे, यहाँ पे दिख रहा होगा फोर सेवेंटी सिक्स पेज आपको दिखेगा। उसके बाद दोस्तों आप देखेंगे बिहार लोक सेवा आयोग, पहले पेज में आप देख सकते हैं बिहार लोक सेवा आयोग BPSC मुख्य परीक्षा 2022 है। और यहाँ देखिएगा पेपर वन और पेपर टू सॉल्व पेपर है, प्रीवियस ईयर पेपर है उन्नीस सौ तिरानवे से लेकर 2021, मतलब लेटेस्ट पेपर है। KBC Nano पब्लिकेशन का ये बुक है दोस्तों। चलिए अब आगे देखते हैं। एमआरपी जैसा कि मैंने बताया तीन सौ अस्सी रुपये इस बुक का एमआरपी है, ठीक है। मेंस के लिए ये बुक है, प्रीलिम्स के लिए नहीं है। प्रीलिम्स के लिए भी आप इस बुक को ले सकते हैं, फ़ायदा होगा, क्योंकि अगर आपको BPSC निकालना है तो मेंस का तैयारी करना होगा। अगर आप प्रीलिम्स निकालने के लिए जाएंगे तो एग्जाम निकालना बहुत मुश्किल हो जाएगा। मेंस के पेपर वन और पेपर टू अभी से आपको तैयार होना चाहिए। जब मेंस क्वालिफाई हो जाएंगे तो केवल आपको ऑप्शनल सब्जेक्ट पे टाइम देना है, ठीक है, क्योंकि पेपर वन और पेपर टू आपने पहले तैयार किया है तो बस उनको रिवाइज रिवीजन करना होगा और ऑप्शनल आप आपने जो भी लिया होगा वो तो मजबूत होगा ही आपका, उस पर आप ध्यान दे सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ देखिए पेपर वन, पेपर वन में आपको भारत का आधुनिक इतिहास एवं भारतीय संस्कृति देखने को मिलेगा, एक से चौरानवे पेज नंबर इसमें देखने को मिलेगा। फिर राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय महत्व के वर्तमान घटनाक्रम क्रम, मतलब ये करंट अफेयर वाला सेक्शन है। उसके बाद यहाँ देखिएगा जो मैथ्स वाला सेक्शन होता है, डीआई हो गया, सांख्यिकी विश्लेषण, आरेख चित्रण, ये मैथ्स वाला सेक्शन हो गया।
उसके बाद पेपर टू में भारतीय राज्य व्यवस्था आपको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद भारतीय अर्थव्यवस्था एवं भारत का भूगोल आपको देखने को मिल जाएगा। भारत के विकास में विज्ञान और प्रौद्योगिकी की भूमिका और प्रभाव देखने को मिल जाएगा आपको, ठीक है। ये पेपर टू हो गया। तो पेपर वन और पेपर टू आप देख सकते हैं कि क्या क्या आपको पढ़ना है, मतलब कुल मिला के जीके जीएस ही आपको पढ़ना है। ये साइंस और टेक्नोलॉजी हो गया, मतलब पूरा जीके जीएस को इन्होंने छः पार्ट में डिवाइड कर दिया। तीन पार्ट आपका पेपर वन में आता है जिसमें इतिहास हो गया, करंट अफेयर हो गया और जो मैथ्स वाला पोर्शन होता है वो आपको देखने को मिल जाएगा। फिर पॉलिटिक्स हो गया, इकोनॉमिक्स हो गया, भूगोल हो गया और साइंस और टेक हो गया। साइंस जिसमें आपको कवर किया गया, जिसमें कंप्यूटर देख सकते हैं हम, साइंस और टेक हो गया, ऊर्जा हो गया जो गैर परम परंपरागत ऊर्जा होता है, नाभिकीय ऊर्जा हो जाएगा, जैव ऊर्जा हो जाएगा, स्वास्थ्य एवं चिकित्सा हो जाएगा, पर्यावरण प्रदूषण हो जाएगा और जो मिसलेनियस होता है वो आपको देखने को मिलेगा। तो ये कंप्लीट सिलेबस कवर किया गया है। तो जीके लगभग पूरा कवर हो जाएगा, मतलब जीके जीएस का जो सेक्शन होता है वो मेंस से पूरा कवर हो जाएगा प्रीलिम्स के लिए भी। अब देखिए यहाँ पे हिंदी एक सब्जेक्ट होगा सौ नंबर का, सौ नंबर का हिंदी जो होगा वो क्वालिफाइंग इन नेचर होगा, केवल आपको क्वालिफाई करना है, ठीक है। तो पहला पेपर केवल क्वालिफाइंग इन नेचर है, इसका अंक ऐड नहीं किया जाएगा मेरिट बनाने के लिए। उसके बाद आप देखेंगे अनिवार्य विषय, आप देखेंगे तो अनिवार्य विषय में पेपर वन और पेपर टू में आपको GS paper one, GS paper two, ये जो एग्जाम होंगे, यहाँ कुछ गलत लिखा गया है, यहाँ पे जो एग्जाम होंगे वो 300 नंबर के होंगे, ठीक है। यहाँ पे शायद कहीं गलत लिखा गया, दो दो सौ नंबर के, यहाँ तीन तीन सौ नंबर के होने वाले हैं। मतलब टोटल आपके देख सकते हैं पेपर वन और पेपर टू छः छः सौ नंबर के होंगे और जो आप ऑप्शनल लेंगे वो 300 नंबर का होगा, मतलब 900 नंबर का थ्योरी होगा और 120 नंबर का इंटरव्यू होगा और एक सौ दस सौ बीस नंबर पे आपका आ, ये मेरिट तैयार किया जाएगा, ठीक है। इसमें से कितना मार्क्स आता है वो डिपेंड करता है। उसके बाद यहाँ देखिए दोस्तों मुख्य परीक्षा पेपर वन। अब यहाँ देखिए पेपर वन जो मुख्य परीक्षा हुआ उसमें देखिए जितने भी क्वेश्चन है उनको सब्जेक्ट है, मतलब टॉपिक वाइज इन्होंने क्या किया, डिवाइड कर दिया है। अब देखिए ये जो कला एवं संस्कृति है ये इतिहास का टॉपिक होता है। तो कला एवं संस्कृति जो होता है उसमें देखिए सिक्सटी सिक्सटी सिक्स BPSC 2021 में जो लास्ट एग्जाम हुआ था उसमें क्या पूछा गया है, पटना कलम चित्रकला की मुख्य विशेषताओं को स्पष्ट कीजिए, ठीक है। और यहाँ पे इसी तरह आप देख सकते हैं उन्नीस सौ तिरानवे में उनचालीसवीं बीपीएससी का जो एग्जाम हुआ था वो भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे सभी क्वेश्चन को पहले कलेक्ट किया गया, जैसे देखिए जनजातीय विद्रोह, संथाल विद्रोह के कारण क्या थे, उसके, उसकी गति और उसके परिणाम के बारे में व्याख्या करना आपको। उसके बाद स्वतंत्रता संग्राम के प्रमुख बिंदु, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा गया। चंपारण सत्याग्रह स्वाधीनता संघर्ष का एक निर्णायक मोड़ था, स्पष्ट कीजिए कैसे था, ठीक है। उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पे आगे शिक्षा एवं अन्य बिंदु से भी क्वेश्चन पूछा गया 2020 में, 21 में नहीं पूछा गया है, ठीक है।
तो इस तरह से आपको इतिहास को क्या किया, ब्रेक किया गया है अलग-अलग टॉपिक में। और उसके बाद देखिए आंसर लिखने का जो तरीका है KBC Nano का वो काफ़ी अच्छा लगा। जैसे ये पटना कलम चित्रकला की मुख्य विशेषताओं को स्पष्ट कीजिए, तो देखिए की टू आंसर कहाँ कहाँ आपको ध्यान देना है वो आपको बताया गया। पटना कलम शैली के उद्भव एवं विकास का वर्णन करते हुए चित्र करते हुए चित्रों एवं कलाकारों की चर्चा करें तथा इसकी मौलिकता एवं शैली की शैली की मुख्य विशेषताओं का उल्लेख भी करें। तो इस तरह से आपको आंसर लिखना है, इन बातों को ध्यान में रख के। तो देख सकते हैं यहाँ पे इसी प्रकार से आंसर लिखा गया है। थोड़ा आप और भी सजा सकते हैं और भी अपने आंसर को अट्रैक्टिव बना सकते हैं। अब देखिए की टू रिमेंबर, कहाँ कहाँ आपको ध्यान देना है, विकास कैसे हुआ, क्षेत्र कैसे हुआ, प्रमुख चित्र क्या था, प्रमुख कलाकार कौन थे, उनकी मौलिकता, मतलब मुगलों की शाही शैली और मधुबनी शैली के तुलनात्मक अंतर, ठीक है, तो ये आपको बताना है। उसके बाद इसी तरह से देखिए आंसर को यहाँ बताया गया। तो आंसर लिखने का जो तरीका होता है, आंसर राइटिंग लिखने का तरीका इस बुक में काफ़ी अच्छे तरीके से बताया गया। हर एक क्वेश्चन को एक्सप्लेन किया गया है और इनको आप पढ़िएगा तो देखिए जो कोई भी बुक आप ले लीजिए थ्योरी का, उसमें इसी तरह का कुछ आंसर होता है। इससे क्या होगा, आपका बार बार क्या होगा, रिवाइज होगा। अगर आप आपका कॉन्सेप्चुअल नॉलेज अच्छा है तो आप कोई भी एग्जाम आसानी से निकाल सकते हैं, ठीक है। तो मेरा कहना ये है कि आप लोग प्रीलिम्स के लिए नहीं पढ़िए, आप लोग मेंस के लिए पढ़िए, ठीक है ना। मेंस के लिए अगर आप लोग पढ़िएगा तो आप लोग को बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला है, ठीक है। अब देखिए ये क्वेश्चन कितने रिपीट हुए, क्वेश्चन नंबर छः, क्वेश्चन नंबर सात, क्वेश्चन नंबर आठ, क्वेश्चन नंबर नौ। अब देखिए इस क्वेश्चन का अगर मैं जिक्र करूँ तो ये पूछा गया है 2016 में, और ये क्वेश्चन 2021 में भी पूछा गया है कि पटना कलम चित्रकारी की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन कीजिए, ये रिपीट हुआ है। उसके बाद मौर्य काल की प्रमुख विशेषताओं का विवेचना, ये 2012 में पूछा गया है, और ये देखिए आगे भी पूछा गया होगा, ठीक है। ये लिखा गया है कि बासठवीं, साठवीं और बासठवीं में इसको रिपीट किया गया है, ठीक है। तो देख सकते हैं कि क्वेश्चन रिपीट होते हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन क्या होते हैं, रिपीट होते हैं। तो अगर आप इन सभी क्वेश्चन को अच्छे से कर लेते हैं और इनको फॉलो करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होगा। अलग-अलग बुक भी चाहे तो आप फॉलो कर सकते हैं। जितना अच्छा आप अपने आंसर राइटिंग को इम्प्रूव कीजिएगा उतना ज़्यादा आप लोगों को फ़ायदा होगा, ठीक है। तो आंसर इस बुक में काफ़ी अच्छे तरीके से लिखा गया है और सब्जेक्ट सब्जेक्टिव नॉलेज आपका काफ़ी अच्छा हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि लिखने का तरीका काफ़ी अच्छा है। तो अलग बुक को भी फॉलो कर सकते हैं। इस बुक में आप देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से लिखा गया है। कोई और भी बुक आता होगा, आईएएस का कोई बुक आता होगा, उसको भी आप देख सकते हैं। टॉपर के टॉपर का जो राइटिंग स्किल होता है उसको भी कंपेयर कर सकते हैं, ठीक है। तो लिखने का जो तरीका है वो बेहतर होना चाहिए, तो वो जैसे भी बेहतर हो, अगर आपके पास नॉलेज है तो उसको चाहे तो आप बहुत अच्छे तरीके से लिख सकते हैं। ऐसा आपको लिखना है जैसे आंसर जो भी चेक करे टीचर उसको एक बार में समझ में आ जाए, उसको ज़्यादा मेहनत नहीं करना पड़े। अगर टीचर टीचर को कॉपी चेक करते समय ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा तो आपका मार्क्स उतना अच्छा नहीं आएगा। उसको अगर आपका आंसर एक बार में समझ में आ जाए तो वो आसानी से आपको अच्छा मार्क्स दे सकता है। तो राइटिंग स्किल काफ़ी अच्छा होना चाहिए। इसके लिए आपको मैं सजेस्ट करूँगा कि एक KBC Nano आप ले सकते हैं और एक कोई दूसरा बुक भी ले सकते हैं, ठीक है, राइटिंग स्किल को इम्प्रूव करने के लिए, ठीक है, क्योंकि राइटिंग स्किल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है bpsc mains के एग्जाम निकालने के लिए। और इन 600 मार्क्स पेपर वन और पेपर टू के तीन तीन सौ जो मार्क्स होते हैं, 600 मार्क्स होते हैं, उनके बिना आप नहीं निकाल सकते। तो बुक आप देख सकते हैं, हर एक आंसर को बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ बताया गया। आप देखिए, स्वतंत्रता संग्राम के प्रमुख बिंदु, चंपारण सत्याग्रह, स्वाधीनता संघर्ष एक निर्णायक मोड़ था, स्पष्ट कीजिए। तो यहाँ फिगर भी दिया गया है, फिगर के माध्यम से समझाया गया है और आंसर भी अच्छा लिखा गया है। जो पॉइंट है, जो थ्योरी है वो अच्छा है। प्रिंटिंग क्वालिटी और पेपर क्वालिटी तो KBC Nano का अच्छा होता ही है, ठीक है। तो आप चाहे तो मेंस के लिए ये बुक ले सकते हैं। अगर आपने बीपीएससी की तैयारी स्टार्ट भी कर दी है तो आप मेंस की ही तैयारी कीजिए, प्रीलिम्स की नहीं भी कीजिएगा तो चलेगा, प्रीलिम्स अपने आप निकल जाएगा, क्योंकि दोनों पेपर, पेपर वन और पेपर टू सेम होते हैं, ठीक है। तो ये बुक आप देख सकते हैं, बुक में हर एक टॉपिक को बहुत ही अच्छे से रिपीट किया गया है। मैथ्स वाले सेक्शन को अगर मैं दिखाऊं यहाँ पे, तो मैथ्स वाले क्वेश्चन को भी बहुत ही अच्छे तरीके से समझाया गया है, ठीक है। यहाँ पे देखिए मैथ्स वाले सेक्शन को देख सकते हैं, ये क्वेश्चन है, ये फिगर है, ये ऑप्शन उस पर दिया गया है और हर एक क्वेश्चन को स्टेप वाइज इन्होंने क्या किया, समझाने का तरीका किया गया है। और ये जो सेक्शन होता है सांख्यिकी विश्लेषण, यहाँ से 75 नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और बच्चे 75 में से 75 लाते हैं। मतलब पेपर वन में, ये पेपर टू का शायद पार्ट होता है कि पेपर वन का होता है, ये शायद पेपर वन का होता है, ठीक है। पेपर वन में आप पचहत्तर नंबर यहाँ से ला सकते हैं, सत्तर साठ भी ला सकते हैं मान लीजिए, और बाकी जो बच गया उसमें से आप मान लीजिए कि आपने 130 लाया, 200 मार्क्स तक इस पेपर में ले सकते हैं, ठीक है। और जो टॉपर का इसको मार्क्स जाता है वो लगभग पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ से 600 के बीच में होता है। तो आपको स्कोर साढ़े पाँच सौ से 600 के बीच में करने का सोचना होगा। अगर उतना स्कोर हो जाता है तो आप आसानी से बीपी बीपीएससी में अच्छे रैंक को हासिल कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं, इस सेक्शन से आप ज़्यादा स्कोर कर सकते हैं और मैथ्स वाले सेक्शन को भी बहुत ही अच्छे तरीके से इन्होंने कवर किया है। नॉर्मल क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन आपको देखने को नहीं मिलेगा। आप यहाँ देख सकते हैं, अच्छे से प्रैक्टिस आपको बस करना होगा, ठीक है। अब यहाँ से देखिए पेपर टू है, भारतीय राज्य व्यवस्था, सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। छियासठवीं में क्या क्या पूछा गया, पैंसठवीं में क्या क्या पूछा गया, इस तरह से आप देख सकते हैं कि ईयर वाइज इन्होंने सबसे पहले क्वेश्चन को यहाँ सेट कर दिया, उसके बाद हर एक क्वेश्चन को यहाँ पे क्या किया, एक्सप्लेन कर दिया, ठीक है, पेपर टू के।
तो यहाँ पे की टू रिमेंबर कौन कौन से पॉइंट को आपको ध्यान में रखना है आंसर लिखते समय, तो ये चीज़ इन्होंने बताया हुआ है। तो कुछ बुक दोस्तों काफ़ी अच्छा है और मेंस की तैयारी के लिए इस बुक को ज़रूर लेना चाहिए, ठीक है। इसका एक ये भी आता है, इसका मैंने एक और बुक का रिव्यू किया होगा KBC Nano का प्रीलिम्स के लिए, तो आप उसे भी चाहे तो देख सकते हैं। प्रीलिम्स का भी बुक इनका दोस्तों काफ़ी अच्छा है, चाहे तो आप उसे भी ले सकते हैं। बुक में कोई कमी नहीं है। टोटल नंबर ऑफ पेज जैसा कि मैंने बताया था चार सौ छिहत्तर पेज आपको देखने को मिलेगा और प्रीवियस ईयर पे आधारित ये बुक आपको देखने को मिलने वाला है, ठीक है। तो आप इस बुक को बिना सोचे ले सकते हैं अगर आप मेंस की तैयारी कर रहे हैं, बुक में कोई भी कमी नहीं है। इसके अलावा एक और बुक होना चाहिए, एक दो बुक होना चाहिए जिसमें जो अच्छे पब्लिकेशन के, जहाँ पे राइटिंग पेपर लिखने के तरीके को अच्छे तरीके से बताया गया हो, ठीक है, क्योंकि सब्जेक्टिव नॉलेज ही आपकी एग्जाम को निकाल सकता है। तो फिलहाल इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करके, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कीजिएगा। Thank you, आपने वीडियो अंत तक देखा।